हाँ बच्चो तो आज बाली क्लास में हम देखने वाले हैं सबसे पहले तो पहले एक कोईक रिवीव हो जाए फिर आज बाली क्लास तक पहुँच जाएंगे तो लास्ट बाली क्लास में जो भी हमने सीखा था सबसे पहले ये सीखा था किसी भी body के motion को change कौन करता है force और वो force किसी भी body के motion को किस तरीके से affect करेंगे इसके लिए 3 law होते है Newton साहब के ठीके उसके लिए 3 law होते है Newton साहब के first law क्या होता है किसी भी body को अगर state change करना किसी भी body की तो आपको उस पर force लगाना पड़ेगा फिर 3rd law आ गया first के बाद direct 3rd पे पहुँच गए कि आप उस body पे जो force लगाओगे वो body भी उत्तरी force पलट के आप की उपर लगा देगा ठीके इसको बोलते हैं 3rd law फिर आया 2nd law 2nd law यह कहता कि किसी भी body पे जितने भी net force काम कर रहे है वो equals to m into a vector हो जाते है ठीके तो बाकी दो law फस्ट और थर्ड अगर आप ध्यान से सुनों तो फस्ट और थर्ड law जो है वो केबल कैसी analysis बता रहे है वो qualitative analysis बता रहे है कोई quantity वाली बात नहीं कर रहे है वो केबल एक pattern बता रहे है कि ऐसा होगा बट जो value निकल के आ रहे है वो किस से निकल के आ रहे है second law से और second law में भी अगर आप ध्यान देखो तो second law में केबल दो ही बाते है कौन-कौन सी एक तो है बेटा f equals to m है तो बहुत बार आप से कोई force पूछा जाएगा और बहुत बार आप से acceleration पूछा जाएगा अब जो problem मिलेंगे उनको करने का हमने आपको sequence बताया था कौन सा sequence टेक फी वाला कि पहले आप tension लिखोगे फिर acceleration लिखोगे फिर acceleration के बीच का relation it is called as constraint इसको लिखोगे फिर fbd और equation शुरुबात में जो हम problem ले रहे थे वो सब कैसी थी रेस्ट पे थी ठीक है जो रेस्ट पे थी या f net वाली जो स्थिती होगी उसको कहा जाता है equilibrium position f net की स्थिती को हम लोग बहुत बार क्या लिख देते है equilibrium position तो अगर कहीं equilibrium सब्द का इस्तेमाल हो या rest सब्द का इस्तेमाल हो तो दोनों ही एक ही दिशा में ले जाती है और वो दिशा क्या कहती है बोलो के भाया f net की value 0 रखने है ठीक है अगर acceleration 0 हो गया तो f net मतलब जैसे अगर कोई body ऐसे रखी थी इधर लग रहा था f1 इधर लग रहा था f2 अगर यह rest पे है इसका मतलब क्या होता था बेटा f1 equals to f2 याद आई यह चीज अब दूसरी चीज बोल रहे हैं ठीक है हम आपसे एक सवाल दे रहे हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे हमने कहा एक body है इस पे तीन force काम कर रहे थे एक यहाँ से कर रहा था f0 का एक यहाँ से कर रहा था 2f0 का यह अगला force है f1 का यह अंगल है theta find f1 and theta so that system can remain at rest या in equilibrium हम लेखे थे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है it is the question देखो ऐसे questions को करने का जो तरीका होता है बेटा क्या हो गया कुछ अटक गया इनकी आवाज आई थी कुछ चलो ठीक है अब ऐसे questions को करने का जो तरीका होता है वो होता है कि आप सबसे पहले forces को balance कराना है अगर तो आप दो direction माल लो perpendicular direction ठीक एक को x axis एक को by axis कोई जरूरी नहीं है कि x और y horizontal और vertically हो किसी और देशा में भी हो सकते हैं ठीक है एक्स और y माल लिया अब इस f1 को क्या आप तोड़के लिख सकते हो ये f0 और 2f0 तो already हैं axis पे ये f1 नहीं था तो जो आढ़ा टेड़ा हो उसको आप दो perpendicular direction में तोड़के लिख सकते हो कैसे इस f1 पे आपने cut लगाया f1 का इधर की तरफ component cos pass वाले rule से मतलब angle के pass वाला component क्या हो जाता है f1 cos theta इधर वाला क्या हो जाएगा बेटा sin theta अब इधर body चल नहीं रही है तो इधर के भी force balance होंगे और इधर के भी force balance होंगे ऐसे लिख सकते हो के f1 का cos theta must be equals to 2f0 ठीक f1 का sin theta equals to f0 यह equation 1 बोल दो इसको equation 2 बोल दो 2 divided by 1 कर दोगे तो कितना आ जाएगा बेटा 10 theta equals to half theta equals to 10 inverse half बोलो ठीक है हाँ है ना ठीक चल अब बढ़ते हैं आगे बढ़ें आगे नेक्स्ट है हमारा f1 की value निकालना तो 1 square plus 2 square कर दें आगे समझे ने बात है हाँ है ना चलो अब देखो एक कॉश्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अभी तो simple question दिया था हमने जो की थोड़ा अलग टाइप का था अब दे रहे हैं दूसरा question जो थोड़ा सा अलग है यह question किस तरीके का यह समझ लिए थे सब लोगों को यह समझ में आया था बेटा कि यह कैसे किया गया है बोलो कोई ऐसा जिसको ना आया हो समझ में अब यह दो equation बन गए ही दो को solve करके हमारी कोशेश है कि हमें निकालना है f1 की value यह f1 निकालना है कैसे निकलेगा f1 डिवाइड कर दिया तो आगे 10 थीटा ठीक है डिवाइड कर दिया तो यह आगे 10 थीटा और अगर आपको एक equation की पुरानी अगर रियाद आ रहे है sin2 थीटा प्लस cos2 थीटा तो इधर lhs को square करके add कर दिया यह rhs भी square करके add हो जाएंगे तो यह चीज़ बन जाएगी रूट 5 f0 ठीके चलो बढ़ें आगे यह सो चलो next देखो यह तरपाथी बेटा कौन है कोई नया वालक है क्या यह तरपाथी यश कौन है यह बालक चलो कोई बात नहीं अभी देख लेते हैं आगे बढ़ते हैं अगला जो target है उस पर काम करते हैं हमारा question बहुत simple सा है कि एक ऐसी दीवाल है इसको अटाई दो ठिक, ये इसका सेंटर है, ये थोड़ा सा हट गया तो इसको चिपका दिया जाए क्या, गोले को थोड़ा सा इधर की तरफ कर दिया जाए ताकि इससे चिपका हुआ लगे, चलो, अब ये कह रहा है अगर इसका मास M है, तो सबसे पहली ये थीटा है यहां का इंगल, सबसे प ठीक है, स्ट्रिंग में टेंशन कित्ती होगी, ये पूछ रहा है, सेकेंड, फाइंड नॉर्मल रियक्शन, ठीक है, तो करो सवाल को चलो, करो देखो, तरीका क्या रखना है आपको, टेंशन लिखना है, एक्सेलरेशन लिखना है, कंस्टेंट बनाना है, एफवीडी और एक्सेलरेशन कंस्टेंट लिखना नहीं है, क्योंकि इन दौनों की वैल्लू जीरो है, रेस्ट पे हाई है, बोलो जल्दी से, रसी में टेंशन कित्ती होगी, एक एक करके लिखना सुरू करो, टेंशन ऐसे बनेगी, ठीक, इसको अलग से उठा लें, ठीक है, इसको अलग स उठाया, ठीक है, अब इस पे कौन-कौन से फोर्स लगेंगे बेटा, सबसे पहला नीचे की तरफ, एम जी, इधर से क्या लग रहा होगा, बेटा, इधर से एक नॉर्मल लगती, हम उसको चाओ तो यहां से भी बना सकते थे, ठीक है, थोड़ा आगे शिफ्ट कराके यहां पे भी ला सकते हैं, ठीक, और साथी साथ एक इधर की तरफ एक टेंशन टी, ठीक है, इधर की तरफ एक टेंशन टी, यह वाला इंगिल थीटा है, हमारे एसाब से यह वाला इंगिल भी क्या हो जाएगा थीटा, ठीक, अब देखो इधर की तरफ यह टी को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं क्या, इस टी को दो डिरेक्शन में तोड़ा जा सकता है क्या बेटा, हाँ, बहुत सारे लोग इसको मन में ही कर लेते हैं, बहुत सारे लोग अलग-अलग से करते हैं, ठीक है, इस टी को दो हिस्सों में तोड़ दिया, हलाकि इस पर हलका सकत लगा सकते हो, इधर की तरफ कितना हो सकता है, टी, इधर की तरफ क्या हो जाएगा, इधर वाले फोर्सिस बैलेंस होंगे, क्या लिख सकते हैं, टी कॉस्ट थीटा एककोल्स टू, एम जी, बोलो, और इधर पर क्या लिख सकते हैं, टी साइन थीटा एककोल्स टू, एन, यहां सॉल्व करके बोल सकते हो, टी कॉल्स टू आ गया कित्ता, एम जी अपॉन, कॉस्ट थीटा, और टी, एन की वेलू कित्ती आ रही बेटा, एन इक कुल्स टू आ जाएगा हमारा, एम जी, टैन थीटा, बोलो, इसमें किसी को दिक्कत परिशानी लगी क्या, सब ने कर लिया, चलो, कर सकते हो, ऐसे ही कुश्टन एक और दें तो हो जाएगा, चलो, देखो, हाँ, मास एम दिया गया है बोडी का बेटा, दुरुप पूछ रहा है, चलो, अगला कुश्टन देखो बेटा, नेक्स्ट है, एक इस तरीके की दीवाल है, एक चीज बर्टिकल है, दूसरा यहां से थीटा के अंगल पर है, दुरुप बोल रहा है, फिर से एक बार explain कर दो, क्या बेटा, फिर से करना explain, दुरुप अभी अभी बेजा है, थोड़ी दिर पहले का था, समझ में नहीं आया है, हम फिर से समझा देंगे, कोई अतराज नहीं हमको, अभी अभी चलो, देख ले रहा है बेटा, देखो, पुराना सवाल यह कह रहा है, एक बार फिर से समझा दो, यह अंगल थीटा है, find n1 और n2 हम यहां लिख दे रहे हैं, तब तक जिन लोगों का हो गया, वो इस question को करें, ठीके, इसको हम पुरानी वाला सवाल बता दे रहे हैं, देखो बेटा, इसके पहले हमने एक थोड़ी थीम बनाई थी उसकी, कैसे करना है, ठीके, यहां पर चाहो तो देखो जब आप सबसे पहला काम क्या करते हो, टेंशन लिखते हो, आपने T और T लिख दिया, लिख दिया, सेकेंड काम क्या करते हो, एक्सेलरेशन लिखते हो, एक्सेलरेशन लिखना नहीं है, एक्सेलरेशन के बीच के रिलेशन का कोई मतलब नहीं है, फिर आपने क्या बनाई, FBD, FBD में कौन-कौन से force लगेंगे, सबसे पहले Mg नीचे की तरफ, फिर एक contact force, दो जगे से contact है, एक tension से और एक normal से, अभी ये सब अलग अलग जगे पे हैं, analyze करना थोड़ा मुश्किल है, तो सब को एक point पे एक जगे से शुरू करेंगे तो जादा अच्छा रहेगा, एक इधर की तरफ T, इधर की तरफ Mg, इस N को आगे बढ़ाए, ये ये और ये, ये तीन रहेंगे के नहीं रहेंगे, बोलो, अब ये दो तो ठीक थे, N और Mg तो ठीक थे, ये T टेड़ा मेड़ा था, तो T को हमने दो हिस्तों में तोड़ दिया, एंगल के पास वाला component होता है cos ये ठीटा था तो, ये T cos फिटा, ये T sin फिटा, अब ये इस खास थीक तो खतम, अगर आप ध्यान से देखों तो आपके पास चार फोर्से हैं, इधर की तरफ किता है T का cos theta इधर क्या है mg इधर क्या है t sin theta इधर क्या है n बास पहले इधर के force balance कर दिए इधर से क्या आ गया ये इधर के force इधर से balance कर दिए क्या आ गया ये समझ में आया अगर आ गया हो तो तुरंद बोलो yes sir आ गया आगे बढ़ जाओ yes sir चलो ठीक यह आया इसको करो जल्दी फटा फट सर, N2 आ रहा है, Mg बाई साइन सिटर, N1 आ रहा है, Mg पॉट पीटा देखते हैं चलो देखें इसको यह सर, देखो बेटा, सबसे पहली चीज तो, टेंशन इसमें है नहीं हम इसी इसी फर्मूले पर चलेंगे टेक फी वाले पर टेंशन है नहीं, एक्सेलरेशन का कोई मतलब नहीं है कंस्टेंट भी नहीं है, अब FBD बनाने हैं इसकी FBD बनाएं, एक यहां से, एक यहां से, और यहां से करेक्ट, इसको बाहर उठा लाएं नीले रंका था यह नीले रंका था यह नीले रंक से ही बनाते हैं तड़ पीले ही हो गया यह तो यार यह बन गया, ठीक है? यह सेंटर है, चलो, अब सेंटर पे सबसे पहला काम क्या होता है? Mg लगाना, लगा दिया Mg, सेकेंड क्या होगा यहां से क्या लगेगा? इदर से क्या लग जाएगा बेटा? N1 N1, N2 किसी को भी बोल दो देखो बेटा, इसमें जरूरी नहीं किनी भी दो लोगों के सवाल सेम मिलें ठीके, तीसरा कौन सा है बेटा? तीसरा थोड़ा ध्यान से देखो, आपकी जानकारी के लिए बता दें बेटा थोड़ा सा, आप अगर इसको चाहो तो लिख लो हम एक क्वेशन में बात कर रहे हैं, बस ठीके, आप इसको लिख लो, यह बहुत काम की चीज है कि angle between n and mg will be theta इसके आगे light लगा लो, और बहुत काम का है angle आप चाहें देख लेना, यह बहुत काम आएगा ठीके, angle between n and mg will be theta देखो, अब ज़रा हम थोड़ी सी गरित लगाते हैं और देखने कोशिश करते हैं कि क्या होगा बेटा, इसको आगे बढ़ाएं यह angle theta है, यह 90 है, यह वाला angle कित्ता हो जाएगा बेटा कित्ता हो जाएगा यह अरे बोलो यार 90 minus theta very good तो यह वाला angle कित्ता होगा 90 minus theta यह वाला angle कित्ता होगा यह क्या है बेटा, यह normal की दिशा है और ये कौन सी है mg की डिरेक्षन है n और mg की लाइन के बीच का एंगिल क्या आया यही थीटा यही हमने लिखा हुगा देखो यहां पर ठीक है बल बल जला दिया चांद तारे लगा दो इसके उपर स्टार लगा दो बहुत काम का है यह ठीक है इस चीज से हमें तो बहुत मदद मिलती है बेटा अब देखो सुनो यहां से जो हमने बनाया था यह यह नॉर्मल इदर की तरफ जाएगी कि नहीं जाएगी बोलो जाएगी ना ठीक है तो हमने यहां से नॉर्मल खीचा ठीक है कित आया यहां से N2 ये angle किता है बेटा ये N है और ये Mg है ये N है ये Mg है ये इसका theta मतलब यहाँ theta आएगा बस अब इस सवाल को solve करना आता है बिलकुल बता दे रहे हैं बेटा ये याद रख सकते हो N और Mg के बीच का angle theta होता है अबे केवल तुम्हें प्रूफ करके दिखा रहे हैं पहली बार हमेशा यही लगा दे न डारेक्ट ये angle theta है देखो geometry है आप हमसे 3-4 बार पूछोगे हो सकता है कि एक आद दो बार गलत अलग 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 तरीके से निकले geometry का आपका अपना तरीका होता है ठीके यह थीटा है यह 90 था तो यह 90-theta हो गया यह 90-theta यह वाला 90-theta तो यह कित्ता हो गया थीटा समझ गए, समझ गए, चालो, ठीक, अब यहां से क्या आ रहा है, इस N2 को ब्रेक करें, दो हिस्सों में, बोलो, इस N2 को ब्रेक किया जाए, दो हिस्सों में, कट किया इसको, इधर की तरफ कित्ता हो जाएगा बेटा, N2 कॉस्ट थीटा, इधर की तरफ कित्ता हो जाएगा, बताओ बच्चा, N2 का साइन थीटा, अब N2 कॉस्ट थीटा किसके बराबर है, Mg के, आया ना, तो N2 की वैलू कित्ती आ गई, Mg अपॉन कॉस्ट थीटा, और N1 कित्ता है बेटा, Mg 10 थीटा, करेक्ट है, यस सर, चलो, बढ़ें आगे, ठीक, नेक्स्ट देखो, चलो, अगला है, नेक्स्ट एक और दें आप लोगों को करोगे, यस सर, चलो देखो, ये बन गया था, सबसे, ये वाला, ये सर, हो रहा था, कोई दिक्कत परिशानी इसमें, ठीटा निकलने मुवित सर, वो भी आ गया, बस, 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 चलो, अच्छी बात है, अब देखो, एक कॉश्ट और देखो, चलो, इसी से मिलता जुलता है, ठीक है, थोड़ा सा, ऐसे सोचो, चलो, ये ओरिज़न्टल लाइन है, यहां से भी थीटा है एंगल, यहां से भी थीटा है एंगल, इस पे एक बॉल रखी हुई है इस तरीके से, अड़े यार रखनी पाई है, एक मिनट ठीक है, आपको बताना N1 और N2 की वेलू कित्ती होंगी, find N1 and N2, मतलब दो नॉर्मल लगेंगी, कोई ज़रूर ही नहीं है कि आप इसको N1 बोलो, दूसरे 0.2 बोलो, सबके आंसार अलग-अलग हो सकते हैं, कुछ लोग इधर N1 मानेंगे, कुछ लोग इधर N1 मानेंगे, चलो करो, उर, N2 और N1 की वेलू एक ही आ रही है, कित्ती ही आ रही है, MG upon sinθ, के एमजी अपॉन टू साइन थीटा अपॉन साइन थीटा एमजी अपॉन साइन थीटा देखते हैं एक बाद चेक करो बेटा टू टाइमस आना चाहिए हमको लगता है हाँ सर टू साइन थीटा आ दिया है पता नहीं साइन होगा कॉस होगा अभी चेक करना पड़ेगा देखते हैं चलो गुड देखते हैं सौल करें सवाल को यह बन गया अब इसमें देखो सबसे पहली चीज सबसे पहला काम तो हमें क्या करना है सबसे पहले सेंटर से नीचे की तरफ क्या लगाएंगे हम एम जी ठीक है दूसरा क्या करेंगे देखो थोड़ी एक सपोर्टिंग लाइन बना दे रहा हैं सपोर्टिंग लाइन से कोई दिक्कत नहीं होती ठीक है यहाँ से जो लाइन जाएगी बेटा ऐसे से करके जाएगी की नहीं बोलो यहाँ से एक लाइन जाएगी अबे यहाँ से जो लगेगा नॉर्मल वो इसी दिशा में तो जाएगा इधर की तरफ क्या लग जाएगा और यहाँ से जो जाएगा वो एन टू एन टू करेक्ट यह बना दी हमने लाइन आप जानते हो यह वाली नॉर्मल इधर से आईए यह नॉर्मल किस सर्फिस की है इसकी रहाया न तो इसका नॉर्मल और यह एमजी की लाइन है इन दौनों के बीच में यह वाला एंगिल भी थीटा होगा अभी बताया था N और M-G के बीच का अंगिल थीटा होता है यह N वाली line है यह M-G वाली line है इन दौनों line के बीच का अंगिल थीटा है यह इसका normal है यह M-G है तो यह यह वाला थीटा हा जाएगा यहाँ पर और ठीक है की नहीं अब देखो आपकी मर्जी है आप यहीं पर तोड़ दो या आप इनको अलग से ले आओ हम इनको अलग से लेके आ रहे हैं करेक्ट क्या हो जाएगा बेटा इधर की तरफ बताओ अच्छा इस एंड मन को तोड़ेंगे इधर से क्या आ जाएगा एंवन कॉस थीटा इधर की तरफ एंवन साइन थीटा इधर से देखोगे तो एंड टू का कॉस थीटा इधर से आ जाएगा एंड टू का साइन थीटा नीचे की तरफ क्या है सॉरी नीचे की तरफ क्या है बेटा एम जी करेक्ट इस डिरेक्शन में बैलेंस करोगे तो एक्स एक्सिस, तो एन वन का साइन थीटा, एक्कोल्स टू एन टू का साइन थीटा, ये तो तुम्हें अंदर से भी महसूस हो रहा होगा एक फीलिंग आ रही होगी कि एन वन और न टू दोना बराबर बराबर होगे, आई थी कुछ लोगों को फीलिंग, देखने सई क्य हमने प्रूफ कर लिया, एन वन और न टू दोनों बराबर बराबर हैं, अब इधर की बात करते हैं, इसको एन बोल दें, तो उपर की तरफ क्या है, एन कॉस थीटा प्लस एन कॉस थीटा एक्कोल्स टू एम जी, तो एन की वेलू क्या होगी, एम जी अपॉन टू कॉस जीटा, बोलो, कितने लोगों का सही था, हाथ उड़ाओ ज़रा एक बार, कम लोग, नहीं, कुछ लोग बच रहे हैं अभी, जिनके नहीं हुए सही, मतलब हो सकता हूँ, उनके में थोड़ा सा दिक्कत आ रही हो, टेक्निकल हाथ, किसी को कोई प्रॉब्लम हो, तो अन्म्यूट करके बताओ, हमें, यह प्रॉब्लम है, चलो देखो, देखना, अच्छा, पी गई है, बढ़ जाएं आगे, यह सर, चलो देखो, नेक्स्ट, अगला है, हमारा नेक्स्ट टार्गेट है, एक कोशन और करो, चलो, देखते हैं, यह इनक्लाइंट प्लेइन है, थीटा के एंगल पर, ठीक है, हमने क्या किया, इसके उपर एक स्फियर रखा है, अबे, यह गोला नहीं बना, हाँ, मेटे क्या चलो, गोला बनाते हैं, इसको, अच्छा क्वालिटी का थोड़ा सा, गोल जैसा लगे गो, यह तो चपता हो गया यार, चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, बनानी पड़ेगा गोला, इस पर यह गोला रखा है, अब ठीक है, इस गोले से एक रस्षी बंदी हुई है, यहां से, और यॉन्टल है एक दम, ठीक है, गोले में एक ऐसे रस्षी बंदी हुई है, ऐसे, सवाले इस रसी में टेंशन कित्ती होगी यह स्ट्रिंग जो है वो होरिजॉन्टल है स्ट्रिंग होरिजॉन्टल है find tension in the string end normal reaction कोई force पूछा जा रहा है बेटा NLN की मदद लेनी ही लेनी है चलो करो इसको आ गया बताओ tension आएगी mg 10 theta और नॉर्मल आएगी mg अपन cost theta बाकी लोगों का क्या है अमत यह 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 बोलो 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 यह सर यह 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 इक कोछ और अंसर आगा यह सर ठेंशन mg इंटू 10 दिटा आ रही है दिटा आ रहा अरे mg इंटू 10 दिटा ही आ रहा देखते हैं ठीक है देखो सबसे पहड़ी बार tension कैसी लगेगी horizontal mg कहां की तरफ लगेगा mg कहां की तरफ लगेगा नीचे की तरफ तीर क्यों समझ लेता है यार इसको चलो normal कहां से लगेगी बेटा हमारे इसाब से यहां से लगनी चाहिए आया न यहां से लगनी चाहिए normal बना दे normal इस तरीके से angle नहीं समझ में आ रहा है angle theta कौन सा होगा बेटा बताये था n और mg के बीच का angle क्या होता है theta तो यह वाला angle theta होगा की नहीं होगा yes sir होगा theta बोलो element t और mg तो सही है यह n कुड़कुड कर रहा है बोलो सही कह रहा है तो क्या लिखेंगे ऐसे बना ले लीचे की तरफ mg हो जाएगा इदर की तरफ t रहेगा इदर की तरफ क्या आ जाएगा उपर की तरफ n का cos theta इदर की तरफ क्या हो जाएगा n का sin theta बोलो अब n का cos theta equals to mg है तो n equals to क्या हो जाएगा mg अपॉन cos theta ठीक है और t equals to कित्ता है बेटा n sin theta उठा के यहाँ पर पुट कर दें तो कित्ता है बेटा mg अपॉन cos theta into sin theta t must be mg 10 theta बोलो करेक्ट है आया ना बोलो ठीक है क्या क्या किया आप सर्थ सही है सही है बढ़ दें आगे येस था चला next देखो हाँ बेटा कोई कुछ बोल रहा था नहीं तो अगला example देखो देखो रसीयां तीन अलग अलग हैं याद रखना इस प्रॉब्लम में एक रसी ऐसी है दूसरी रसी ऐसी है तीसरी रसी ऐसी है यहाँ पे एक नॉट बंदी हुई है question is find tension in each string ठीक है बोलो बेटा करो इस सवाल को तरीका अब भी वही है acceleration constraint से कोई मतलब नहीं है पहली रसी है पहली tension दूसरी रसी है दूसरी tension तीसरी रसी है तीसरी tension इसकी FBD भी यही बना दे कि अलग बना ले अलग बना ले रहे रहें बेटा नहीं तुम कहोगे सर आप खुदे ही बोलते हो अलग अलग बनाना है और आप खुदे ही यहाँ बनाने लगे एक साथ तो इसके में क्या आएगा बेटा mg उपर से कितना है T3 की value directly लिखी जा सकती है कितनी mg T1 की value क्या लिखेंगे देखो ये angle theta हम देना बूल गए बेटा ये theta है हमारे हिसाब से ये वाला angle भी कितना हो जाएगा theta पताओ तो इस वाले point का क्या होगा नीचे की तरफ लगेगा T3 यहाँ की तरफ लगेगा T2 इसको आप तोड़ लो दो हिस्सों में उपर आ जाएगा हमारा T1 का sin theta इधर हो जाएगा T1 का cos theta आप कर लोगे सवाल को बोलो T3 की value आपको पता है कितनी है mg तो T1 sin theta equals to mg T1 equals to क्या आगया mg upon sin theta यह हो गया यह हो गया T1 T3 आगया T2 कितना होगा T2 must be T1 cos theta T1 की जगे पर लिखेंगे हम mg upon sin theta into cos theta mg upon 10 theta correct है ठीक है की नहीं यास सर्थ चलो आगे बढ़े इक कोशन तो हमीं ने करवा दिया यार तुम्हें चलो अब एक question और देखो question इस तरीके का है बेटा एक inclined plane है इस पे एक ऐसे block रखा हुआ है M इसका mass है question is find tension in the string हुआ है हुआ हुआ है क्या कह रहा है बेटा जल्दी करो सौल कितना आ रहा है नाई देखो सब गर्वड कर रहे हुआ सबसे पहला काम क्या करना है टेंशन देना टी होगी टेंशन बोलो इधर पर टी की टेंशन हो गई अब इसकी FBD बनानी थी ने टेक्सी वाला था फंडा होई लगा रहे थे टेंशन ही लिखना था एक्सेलेशन और कंस्टेंट का कोई मतलब नहीं है FBD बन रही है सबसे पहले यहां पे लगेगा MG और साथी साथ में यहां पे क्या लगेगा नॉर्मल आप जानते हो यह वाला एंगल कित्ता है यह N और MG के बीच का एंगल है यह थीटा होगा बोलो बेटा ठीके अब हम यह खोशारी खेल लाएं खोशारी इस तरीके से खेल रहा है कि हम ऐसे ले सकते हैं कि X और Y-axis ले सकते हैं इससे फायदा क्या होगा इससे फायदा होगा कि TV-axis पे आ गया और नॉर्मल भी एक्सेस पे आ गया आ यह ना आ गए कि नहीं आ गए इसमें केबल एक ही को हमें तोड़ना है अधरवाइस हमें दो को तोड़ना पड़ता है समस्था हो जाती गंबीर बोलो आ यह ना अरे बताओ बेटा तो फिर से समझा दे रहे हैं फिर से फिर को समझा दे रहे हैं देखो हम यह कह रहे हैं यह FBD सित्फाक रख रहे हो अगर हम X और Y ऐसे बनाते हैं X और Y तो हमारे घर की जागी रहे यार बताओ बस परपेंडिकुलर होने चाहिए बताओ वहाँ है ना क्यों Yes तो X और Y अगर आप ऐसे लेते तो केवल एक ही X पे आता ना MG यह N इदर की तरफ फस जाता T इदर की तरफ फस जाता तो बताओ क्या इसमें बुद्धिमानी है इसमें कि इसमें बुद्धिमानी है अगर ऐसे बनाओगे तो इदर की तरफ हो जाएगा T इदर की तरफ हो जाएगा N और MG बीच में फस जाएगा बुलो किसमें बुद्धिमानी है इस तरीके के में बुद्धिमानी है या इस तरीके के में बुद्धिमानी है अरे बन में या 2 में किस तरीके से जाना चाते हो तू को तोड़ोगे टी को तो दो दिशाव में तूटेगा यहां हाँ तो टू को ना ठीक है तो वन को अटा दे अरे आपकी आदत पड़ गई थी हाँ टू बाला गुड तो इस अब आपको पता है यह एन की लाइन है और यह mg की लाइन है इन दौनों के बीच के अंगिल थीटा होता है इस पर कट यहीं पर लगा दो अगर यहां कट लगा देते हो तो तुम्हारे लिए यह फायदा हो जाएगा कि तुम ठीक है यहीं पर कट लगा दे टी अरे यार टेड़े मकूडे हो जाते हैं सब एन इधर क्या हो जाएगा mg का साइन थीटा mg का कॉस्ट थीटा अब इधर वाले इधर से बराबर हो जाएंगे इधर वाले इधर से बराबर हो जाएंगे टी इकल्स टू कितना आ जाएगा mg का साइन थीटा और n इकल्स टू क्या हो जाएगा mg का कॉस ठीटा, बोलो करेक्ट है ये बात, हाया न, अरे बताओ बच्चा, ये समझ में आया, अरे हाया न, नहीं आया, फिर से समझाते हैं, देखो, एक बात बताओ, ये FBD तक समझ में आया, T और N वाला और M G वाला, ये सर, इत्ता हो के, हम ये कह रहे हैं, कि अगर हमें, हमें देखो, X और V magic दो perpendicular direction में चाहिए होता है, तो हमने अगर ये होश्यारी खेली, ठीके, हमने क्या खेल खेला, हमने बोला के अगर ऐसा हो जाए, ठीके हमने बोला अगर ऐसा हो जाए कि ये ये और ये डिरेक्शन हो जाए दो तो ज़्यादा सही रहेगा कि नहीं रहेगा बोलो आया ना तो इनी दो डिरेक्शन में X और Y मान लेंगे तो हमारे पास दो हो जाएंगे एक्सिस के अलॉंग ये एकलोता ही है जो भटकेगा इसको हम तोड़ लेंगे इधर उदर तो इसको हम जब इधर ले आए ये थीटा था इधर थोड़ा बनाने में तकलीफ हो रही थी तो यही सेम चीज यहाँ पे भी लिखी हुई है इस mg को दो हिस्तों में तोड़ दिया t को कौन बैलेंस करेगा mg का sin थीटा वाला कॉंपोनेंट इस n को कौन बैलेंस करेगा mg का cos थीटा वाला कॉंपोनेंट बताओ अब क्लियर एक था इसमें आप कोई परिशानी हो तो बताओ जिसने पूछा था उसको समझ में आया हाँ को कॉश्चन और दे रहें कृति बेटा दे रहें कॉश्चन दे रहें भी छोड़े नहीं है कॉश्चन चलो नेक्स देखो बीडियो रुक रहा है क्यों हमारे में भी मतलब किसी और के में लाग हो रहा है क्या किसी कोई ऐसा जिसके में सब कुछ सही चल लाओ देखो चल रहा है बेटा तुम थोड़ा सा तुम थोड़ा अपनी लोकेशन चेंज करो बेटा नेटवर्क की दिख्कत होगी हमको लगता है ठीक है चलो अगला देखे नेक्स तरीके का है बेटा देखो अगला माल लो ऐसा है कुछ उसी को मोडिफाई कर दे रहे है पुली है पुली है बेटा पुली है ठीक है कर देखे जाथा कुली है ठीक है पुली है ठीक है कुली है ठीक है कुली है में आपकट रहे है देक है अदू चाहि Sixt화를 को कर देक्सराब कर देक्सराब मेंगर रहे है अनने प्वस्षाव का लृफ ओवर है system can remain at rest तर वो गया यस्तिर पाठी जाने दो विटा मिया आई आइ क्या रहे है चलो देखते हैं देखते हैं बेटा स्टार्ट करें कि कर रहे हो अप लूग रूँ से इंधिन बस कर रहा है जाव है रूँ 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 है । रूँ गयो एकदम करो करो इत्मान से करो कोई बड़ी नहीं हमको सीखना है बस Sir, capital M is equal to 2 small m sin theta Let's see, देखते हैं Hello आया चरो देखें सबसे पहले, टेंचन बनाएं सबसे पहले, टेंचन बना दी, एक्सेलरेशन कंस्ट्रेंट का कोई मतलब नहीं अब FBD की बारी है, सबसे पहले, जो आसान FBD है, capital M की वहीं बना लें यह फस्ट एक्वेशन हो गई, सेकेंड किसके लिए बनाएं, इस छोटे बाले ब्लॉक के लिए देखो, यहाँ पर हमारी बात थोड़ा गंभीरता से सुनना, यह T है, यह है N यहाँ पर लग रहा है M G यह एंगल N और M G के बीच का यह Theta होता है, हम यहीं पर M G को तोड़ लें, इदर और इदर बोलो, अगर आपत्ती ना हो, तो इसको यहाँ वहाँ तोड़ लिया जाए, इदर की तरफ क्या हो जाएगा? M G का, कॉस Theta, बेरी गुड, इदर आजाएगा हमारा M G का कॉस Theta, और इदर क्या आजाएगा? M G साइन Theta, इस पर कट जरूर लगा देना, अब यह कतम हो गया, तो T की वेलू किसके बराबर आ गई? M G साइन Theta, वेरी गुड, यह सेकेंड एक्वेशन हो गई, यह फर्स्ट एक्वेशन हो गई, 1 डिवाइड़ बाइ 2 करेंगे कितना हो जाएगा? 1 डिवाइड बाइ 2, 2 इक्वोल्स टू, M G का साइन Theta, अपॉन कैपिटल M G, कैपिटल M इक्वोल्स टू, M साइन Theta, कुछ गलत तो नहीं किया हैं? सर, आपने, सर, बन बाइ 2 होगा, ठीक, ठीक, कोई बात नहीं, कैपिटल M इक्वोल्स टू, 2 M साइन Theta, यही हैं ना? येस, चलो, ठीक, आगे बढ़ें, हाँ, नेक्स देखो, चलो, अगला कॉश्चन भी तुम्हें करना है, ये हो गया था, सबसे किसी को कोई परिशानी तो नहीं होई थी इस कॉश्चन में, पुराने वाले में? लो, सर, हो गया था, हो गया था, ये? ना, सर, चालो, ठीक, आगे बढ़ते हैं, नेक्स देखो, आगला कॉश्चन देखना है आप लोगों को, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, टुक जब आट, प्रफ। लोगों को जसा ने की, छालो की अेक्सेड़गाजे हैं, ज dicht की थाता हैं, ये जबछेदाने पक्वेश्चन आगे बड़दार, हो ऑ्रीक्सऽन फिट से हुआ ही है find capital M so that small m can remain at rest करो भटापट m m m is equal to 3 times m sin theta क्या m is equal to 3 times m sin theta देखते हैं कि अच्छा सवाल क्लियर है ना जो डाइग्राम है वो समझ में आ रहा ना कि कैसा है कि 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 क कि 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 अच्छा कि कि देख सेंगे देखो बेटा टेंशन स्टार्ट करें अपना फंडा हुआ ही है एक्सेलेशन कंस्टेंट नहीं लिखना लेकिन सबसे पहला काम क्या करना है टेंशन देना इस रसी में हर जगे टेंशन टी है इधर कित्ती हो जाएगी बेटा टेंशन टूटी भूल गए इधर भी कित्ती हो जाएगी टूटी बेरी गुड चलो टेंशन बाले काम से फुरसत अब बनाना FBD सबसे पहले इस आसान बाले की बना ले 3T इकोल्स टू कैपिटल M जी और इस पे क्या होगा Small M में क्या होगा इधर की तरफ क्या लगेगा Small M जी यहां से N इधर से 2T आपको पता यह वाला इंगिल थीटा है बहुत सारे लोग तो लिखते हैं बहुत सारे लोग लिखते ही नहीं है डिरेक्ट बोल देते हैं कि 2T को इधर कौन बैलेंस करेगा मन में ही जानते हो न आप 2T को इधर M जी का कौस थीटा इधर M जी का क्या है साइन थीटा तो बहुत सारे लोग डिरेक्टली इसको बैलेंस करा देते हैं 2T इक्कोल्स तो लिख देंगे M जी का साइन थीटा N इक्कोल्स तो M जी का कौस थीटा ठीक है आगई बात समझ में अरे इसमें आपत्ती किसी को ठीके ये बन और टू है वन डिवाइड़ बाई टू कर दे कैपिटल एम इककोस टू थी बाई टू स्मॉल एम साइन थीटा साइन थीटा डिवाइड किनने प्याया है ना सर्वो अरे बच्चू डिवाइड में क्यों आएगा यार इस एम जी इस साइन थीटा तभी आया है जब इसको दो उसमें तोड़े है हां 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 बिल्कुल बिल्कुल अब हमने इसको तोड़ा नहीं है हमने इसको मन में तोड़ लिया हर बार आप जरूरी नहीं कि करो ही करो बहुत बार आप डिरेक्ट लिख सकते हो तूटी को कौन बैलेंस करेगा इदर एम जी का साइन थीटा एन को कौन बैलेंस करेगा एम जी का कॉस थीटा तो डिरेक्ट भी लिख सकते हो ठीके हम यह कहने की कोशिश कर रहे हैं समझ में आई बात बोलो बेटा एक कोशन और देखोगे हाँ बिलको लखिल एक कोशन और लो चलो देखो एक कोशन को यह कोशन इस तरीके का है चलो देखते हैं इसको आप कैसे करते हो वह यह 30 से क्या वेटा इसकी ढेट पीप उसपे नी पड़ी क्या गूगल ड्राइब वाली फाइल पड़ी तो है उस पर यहां भेद देंगे हम बेज देंगे बेटा तक गूगल कर देंगे हम लिंक भी send कर देंगे और बेज भी देंगे भी रुख जो ठीक ठीक बेटा गुरूप पे डाल देंगे यह बाला एंगल है 53 डिग्री का यहाँ पे लगी हुई एक पुली यह small M है यह capital M है बोलो फिर से फिर सवाल वही है अगेन सवाल अभी वही है find capital M so that a small M can remain at rest बोलो कर दो जो anthropberों जो कर रेंने लुट कर रुट सेठायों किजिए झाल मीट ए रड़ा ईाल है उल झाल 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 बाकी लोग भी करो जल्दी साइन 37 कोर 37 डिग्री और साइन 53 डिग्रे कोर 53 डिग्री की बता जी जब बैलू नहीं पता अब देखो सुनो एक ट्रेंगल होता है एक 37 और 53 डिग्री का छोटे एंगल के सामने की साइट छोटी बड़े एंगल के सामने की साइट बड़ी मजले के सामने की मजली 3,4,5 अब इस में से तुम जो सब जानते हो साइन थीटा रो कॉस्ट थीटा टैन थीटा कैसे निकाला जाता है चलो करो चलो गुड देखते हैं अब देखो small m की fbd सबसे पहला काम tension, acceleration, constraint, fbd और equation एक एक करके चलना शुरू करते हैं सबसे पहला काम क्या करेंगे हम tension देदें यहाँ t, यहाँ t acceleration देना है? नई constraint की बात करेंगे? बिलकुल नई किसकी बात करनी है? fbd की fbd small m की बनाए? small m की fbd बनाए, यहाँ क्या आएगा? इधर बना दे रहे हैं small m इधर की तरफ क्या लगेगा बेटा? tension t यहाँ से क्या आजाएगी? नॉर्मल आप जानते हो, n और mg के बीच का angle theta होता है तो इसका theta किता है? 37 degree बोलो, तो यहाँ से t की value किती? n से अपने को कोई मतलब है नहीं, n से मतलब है? नहीं है, हमें किस से मतलब है? cable tension से हमारे लिए कौन-कौन सा unknown है? T और capital M तो इनी दो में equation बना नहीं है M पूछा जाए तो, नहीं पूछा जाए तो कोई जरूरी नहीं है यह T इधर की तरफ balance होगा? mg के कौन से component से? बोलो, T must be equals to mg sin 37 degree sin 37 होता है 3 by 5 अब देखें किस की capital M की FBD sorry, capital M जी यहां से क्या लग रहा होगा? T, यहां से क्या लग रहा होगा? N यह वाला angle सबको पता है, यह किता है बेटा? 53 degree correct इस capital M G को दो हिस्सों में तोड लें तो T की value किती आएगी? capital M G का sin 53 degree sin 53 degree किता होता है बेटा? 4 by 5 4 by 5 4 by 5 capital M G यह second यह first divide कर दें यह equate करा दें दोनों से 3 M G by 5 equals to 4 by 5 capital M G correct जी जी कटा 5 5 कटे capital M equals to 3 by 4 small M correct है? yes sir चलो, very good एक question और करोगे? yes sir चलो, देखो एक question और अब देखते हैं इसको आप लोग कैसे करते हो? this angle is 37 degree this is 53 degree ठीके? और यहां पे रखा हुआ एक गोला correct पूछा जा रहा है कि अब दोनों surface से normal कित्ती होगी? find N1 and N2 बोलो जल्दी से चलो, good Arjun फटाफट करो इसको भी answer निकालो हम्हाँ क्いきडाँ क्प्षण लड़ जो सकता है एक आ रही है कित्ती 4x5MG और दुश्री आ रही है 3x5MG चलो देखते हैं बाकी लोगों का चलो देखें 4x5MG दोनों की आ रही है ना बेटा एक तरफ सहिंते से एक तरफ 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 है 4x5MG और 3x5MG देखो यह बाट जालो देखो चाट सबसे पहला काम क्या करेंगे सबसे पहले क्या लगेगा आपका MG यह इसा क्यों हो जाता है चलो नेक्स्ट हमारा क्या लगेगा अगला लगेगा इधर से यहां से ऐसे लगेगा यह क्या होगा N1 दूसरा क्या लगेगा यहां से यह चीज और बताना बूल गए कि इसका एंगिल कित्ता होगा बेटा यह किस सर्फेस का नॉर्मल है इस सर्फेस का इसका इंग्लाइन प्लेन से एंगिल कित्ता है 37 तो यह वाला एंगिल भी कित्ता हो जाएगा 37 दिग्री चलो अब इधर आते हैं इधर से यह आ रही है इधर की तरफ जाएगा नॉर्मल N2 बोल दें इसको यह एंग्ल कित्ता है 53 डिग्री 53 डिग्री अरे यह सब 37 डिग्री के बाद यह 53 डिग्री होगा चलो अब एक बाद बताओ ओशारी बुद्धिमत्ता किस में है बेटा किसको किसको ब्रेक किया जाए MG लेकिन यह सुनो बेटा यह तभी काम का है जब यह एंग्ल कित्ता हो 90 डिग्री हो ठीके यह 37 था यह बर्टिकली अपोजिट होगा न यह इसके यह बाला एंग्ल कित्ता होगा 37 और यह बाला एंग्ल कित्ता होगा 53 एक बन गया काफी है अब इस MG का इधर वाला कॉम्पोनेंट क्या होगा इसको ब्रेक कर दें चलो देखो अब हमने एक काम किया यहां से दो पर्पेंडिकुलर डिरेक्शन अलग से बना ले रहे कोई कन्फूजन न रहे इधर से क्या आया बेटा N2 इधर से क्या आया N1 इधर MG का कौन सा कॉम्पोनेंट होगा Sine 37 Very good यहां क्या होगा MG का Cos 37 तो N1 किसके बराबर आ रहे बेटा Cos 37 is 4 by 5 4 by 5 MG N2 की वेलू कित्ती आ जाएगी MG का Sine 37 degree Sine 37 is 3 by 5 3 by 5 MG Very good समझ में आई यह बात आया ना चलो अब आज इत्ते ही रखते हैं हम एक काम करेंगे हम एकाद गंटे में भी भेज रहे हैं आपको DPP ठीक है उसको लगाना है ठीक चलो